Hello everybody, this is Sanjana Singh and welcome to all of you in my YouTube channel Online Shiksha. So students, आज मैं आप लोगों को class9th Beehive book से चैप्टर नंबर 5 पढ़ाने के लिए जा रही हूँ, जिसका टाइटल है the snake and the mirror. Students, ये जो स्टोरी बहुत इंटरेस्टिंग है, बहुत ह्यूमरस है, बहुत मज़ा आने वाला है इस स्टोरी को पढ़कर, इसलिए मैं इस स्टोरी को एकदम एंड तक, इस वीडियो को पूरे एंड तक देखिएगा, बहुत मज़ा आने वाला है आप लोगों को ये स्टोरी पढ़कर। तो जैसा कि ये टाइटल है the snake and the mirror, ये एक मलयालम स्टोरी है और एक होम्योपैथिक डॉक्टर थे जो ये स्टोरी अपने पेशेंट्स को सुना रहे थे। मतलब कुछ लोग वहाँ पर बैठे हुए थे, उनके क्लिनिक में आए हुए थे, वो उन लोगों को ये स्टोरी सुना रहे थे। उनमें से भी, उनमें से ही एक ऑथर भी वहाँ पर बैठे हुए थे, उनको डॉक्टर की स्टोरी बहुत इंटरेस्टिंग लगी और उन्होंने इसे उनके उस पूरे एक इंसिडेंट को स्टोरी का रूप दे दिया और हमें पढ़ने का मौका मिला। वाकई ये स्टोरी बहुत इंटरेस्टिंग है, ज़रूर पढ़िएगा। हाँ, और ये स्टोरी इन रियल मलयालम में लिखी हुई है जिसको बाद में ट्रांसलेट किया गया। ठीक है, तो चलिए डायरेक्टली हम लोग चलते हैं चैप्टर की तरफ, बिल्कुल भी लेट नहीं करेंगे हम लोग क्योंकि स्टोरी बड़ा ही मज़ेदार है। So here is the story the snake and the mirror. Before you read, पढ़ने से पहले, do you like to look at yourself in the mirror? क्या आप लोगों को मिरर में खुद को देखना पसंद है, अपनी तारीफ़ करना? कभी भी होता है ना, हम लोग कहीं भी जा रहे होते हैं और हमें मिरर दिख जाता है तो हम खुद को शीशे में देखे बिना रुक ही नहीं सकते, कंट्रोल ही नहीं कर सकते हैं खुद को। अगर हम किस जिस रूम में, उस रूम में मिरर है तो ऐसा हो ही नहीं सकता है कि हम मिरर की तरफ देखे बिना उस रूम से निकल जाएं। एक झलक देख ही लेते हैं हम लोग, ऐसी हमारी आदत सी हो जाती है। आप लोग के साथ भी ऐसा होता होगा, है ना? What do you think about at such times? और जब आप मिरर में देखते हो खुद को तो आप क्या सोचते हो उस वक्त, क्या फील करते हो कि मैं कितनी खूबसूरत हूँ, मुझे अपने चेहरे को ऐसे सजाना चाहिए, ऐसे ड्रेसेस पहनने चाहिए, बाल को इस तरह से नहीं मैं इस तरह से बांधूंगी। तो ये सारे थॉट्स आते हैं हमारे दिमाग में। Have you ever seen a dog, a cat और a bird look into a mirror? फिर यहाँ क्वेश्चन ये पूछा जा रहा है आप लोगों से कि क्या आप लोगों ने कभी भी किसी कुत्ते, किसी बिल्ली या किसी बर्ड को मिरर में देखते हुए, झांकते हुए देखा है? यस, बिल्कुल। अगर आप लोग ना सी-, अ, शीशे को बाहर छोड़ दोगे ना, घर के बाहर लगाओगे ना, तो देखना चिड़िया आ जाएगी और मिरर में टक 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 करके आवाज़ करेगी। वो अपने चोंच सटाटे, उसे लगता है ना कि उस, उसी के जैसा कोई और बर्ड है वहाँ पर और वो उसके साथ खेलना चाहती है। एक बार ट्राई करना आप लोग। तो ऑब्वियसली मैंने बर्ड को तो देखा है मिरर के अंदर झांकते हुए, आप लोगों ने किसी एनिमल या बर्ड्स को देखा है ऐसा करते हुए? और what do you think it's is? और अगर आप लोगों ने देखा है किसी बर्ड या एनिमल को ऐसे मिरर में देखते हुए तो आपको क्या लगता है वो क्या सोचता होगा मिरर में खुद को देखकर? हम लोग तो चलो खुद को संवारने, कैसे ड्रेसेस पहनने, ये सब, अ, ये सब करते हैं मिरर में देखते हुए, पर वो मिरर में देखकर क्या करते होंगे? क्या वो भी अपनी खूबसूरती को निहारते होंगे? क्या वो भी सोचते होंगे कि चलो लिपस्टिक लगा ले, आईलाइनर लगा ले? Now read this humorous story about a doctor, a snake and a mirror. तो चलिए आज हम लोग ये मज़ेदार स्टोरी पढ़ते हैं एक डॉक्टर के बारे में, एक snake के बारे में और एक मिरर के बारे में। यानी कि ये पूरी कहानी एक डॉक्टर को लेकर, एक snake को लेकर के और एक शीशे को लेकर के। इस शीशे ने ही तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है यहाँ पर और snake ने। तो हमारा स्टोरी यहाँ से फाइनली स्टार्ट होता है। Has a snake ever coiled itself round any part of your body? क्या कभी भी किसी snake ने आपके किस बॉडी के किसी भी पार्ट पर कुंडली मारकर बैठा है? क्या ऐसा कभी हुआ है जीवन में आपके साथ? क्या कभी भी आपके जीवन में ऐसा कुछ हुआ है कि एक snake जो है आपके बॉडी के किसी भी पार्ट में कुंडली मारकर बैठा हो? बाप रे, ऐसा करे तो जान ही निकल जाए हमारी। और फुल ब्लडेड कोबरा, एकदम खूंखार भयंकर कोबरा। सोचो नॉर्मल snake नहीं, एक भयंकर cobra. All of us fell silent. हम सारे लोग चुपचाप शांति से बैठे हुए थे। मैंने पहले ही बताया था ना कि एक स्टोरी चल रही है यहाँ पर, मतलब एक डॉक्टर हैं, उनके साथ कुछ घटना घटी थी snake से रिलेटेड, तो वो अपनी कहानी को कुछ लोगों से सुना रहे थे और वहीं पर हमारे ऑथर भी थे जिन्हें वो स्टोरी बहुत इंटरेस्टिंग लगा और उन्होंने उसे एक स्टोरी का रूप देकर लिख दिया। The question came from the homeopath. The topic came up when we were discussing snakes. We listened attentively as the doctor continued with his tale. ये जो क्वेश्चन था वो एक होम्योपैथिक डॉक्टर के द्वारा आया था कि क्या आप लोगों के शरीर पर कभी भी किसी कोबरा ने कुंडली मारकर बैठा, एकदम फुल ब्लडेड कोबरा, कोई ऐसा वैसा नहीं। और ये टॉपिक तब उठकर आया जब हम लोग स्नेक्स के बारे में कुछ डिस्कशन कर रहे थे, तभी डॉक्टर ने ये सारी बातें हम लोगों से पूछी और हम सब लोग डॉक्टर की बातों को एकदम ध्यान से, उनकी जो कथा थी उनको बहुत ही ध्यान से सुन रहे थे, एकदम बिना कोई हल्ला गुल्ला किए, कोई भी चूचा किए। It was a hot summer night. यहाँ से स्टोरी स्टार्ट होती है, डॉक्टर यहाँ से अपना कहानी सुनाना स्टार्ट करते हैं कि समर की रात थी, बहुत गर्मी था। अबाउट टेन ओ क्लॉक, लगभग दस बज रहे थे। I had my meal at the restaurant and return to my room. मैंने रेस्टोरेंट में खाना खाया और मैं अपने कमरे में लौट आया। I heard a noise from above as I open the door. मुझे ऊपर से कुछ आवाज़ें सुनाई पड़ी जैसे ही मैंने दरवाज़ा खोला अपने रूम का। The sound was a familiar one. लेकिन वो जो आवाज़ जो आई वो जाना पहचाना सा आवाज़ था, मतलब चूहे बिल्ली का आवाज़ होगा जो घर में जो जो जीव हमारे साथ रहते हैं उनकी, और क्या। One could say that the rats and I share the room. कोई भी कह सकता था कि मैं और चूहे जो हैं रूम शेयर करते थे एक साथ, यानी कि उनके कमरे में ढेर सारे रेट्स थे। I took my box of matches and lighted the kerosene lamp on the table. मैंने मैच बॉक्स उठाया और केरोसिन लैम्प जो कि मेरे टेबल के ऊपर रखा हुआ था मैंने उसे जलाया।
The house was not electrified. मैं जिस रूम में रहता था वो बिल्कुल भी इलेक्ट्रीफाइड नहीं था, मतलब वहाँ पर बिजली नहीं थी। It was a small rented room, बस एक छोटा सा रेंटेड कमरा था, मतलब वो रेंट पर रहते थे, किराए पर एक छोटा सा रूम लेकर के रहते थे हमारे डॉक्टर साहब। I had just set up medical practice and my earnings were meagre. मैंने अभी अभी अपना मेडिकल प्रैक्टिस स्टार्ट किया था और अभी मेरी जो अर्निंग थी वो बहुत कम थी, बहुत ज़्यादा पैसे मैं नहीं कमाता था। I had about sixty rupees in my suitcase. मेरे सूटकेस में तब मात्र साठ रुपए थे, along with some shirts and dhotis, और उसके अंदर कुछ शर्ट्स थे और कुछ धोतीज थी। I also possessed a solitary black black coat which I was then wearing. हाँ, मेरे पास एक और, मैं एक और चीज़ का मालिक था, वो था अकेला सिंगल ब्लैक ब्लैक कोट का, जो कि मैंने उस वक्त पहन रखा था। I took off my black coat, मैंने अपना ब्लैक कोट उतारा, वाइट शर्ट और उसके अंदर जो वाइट कलर की शर्ट थी उसको भी उतारा, and not so white vest and hung them up. और मैंने वाइट कलर का गंजी भी पहन के रखा था जो कि बहुत ज़्यादा वाइट नहीं थी, यानी कि गंदी थी, उसे भी मैंने खोला और टांग दिया। I opened the two windows in the room. मेरे कमरे में जो दो खिड़कियां थी मैंने उसे खोला। I was an outer it was an outer room with one wall facing the open yard. ये एक कमरा जो था वो बाहर में था, कमरा मतलब सबसे बाहर में था ये कमरा, और उसके सामने ही एक बड़ा सा आंगन था और चारों तरफ से बाउंड्री की हुई थी। इट मतलब नहीं, खुला आंगन था ये। It had a tiled roof with long supporting gables that rested on the beam of the over the wall. फिर बोल रहा है कि यहाँ पर एक टाइल्ड रूफ था, यहाँ पर देखो आप लोग, इस टाइप का कुछ उनका छत था कि इध-, इधर से रूफ था और ये गैबल आप बीच का पार्ट देख रहे हो ना, जो कि दीवार से ऊपर ट्रायंगल टाइप का बना हुआ है, इसको गैबल कहते हैं। तो कुछ इस टाइप का लुक था उनके, उनके रूम का। देर वाज नो सीलिंग, और कोई भी सीलिंग नहीं था, यानी कि छत नहीं थी, मतलब ऊपर छत भी नहीं था, ऊपर खुला था, सोचो। There was a regular traffic of rats and from the beam, to and from the beam. और वहाँ पर हमेशा जो है रैट्स की ट्रैफिक लगी रहती थी, मतलब ढेर सारे चूहे आते जाते रहते थे। I made my bed and pulled it close to the wall. मैंने दीवार से सटा सटा कर सटा दिया। I lay down but I could not sleep. मैं, मैं बेड पर लेटा पर मुझे नींद नहीं आई। I got up and went out to the veranda for a little air but the wind god seemed to have taken time off. मैं लेटा बट मुझे नींद नहीं आई। फिर मैं उठ गया अपने बिस्तर से और सोचा कि चलो बरामदा में जाता हूँ, थोड़ी हवा खा कर आता हूँ। लेकिन ऐसा लग रहा था जैसे कि वायुदेव भी छुट्टी पर हों और बिल्कुल भी हवा नहीं बह रही थी और बहुत ज़्यादा गर्मी थी। I went back into the room and sat down on the chair. मैं वापस से कमरे में गया और चेयर के ऊपर बैठ गया।
I open the box beneath the table and took out a book. और फिर मैंने टेबल के नीचे जो ड्रॉवर बना हुआ था उसे खोला, उसके अंदर एक बुक थी। मैंने उस बुक को निकाला और बुक का नाम था मैट्रिया मेडिका। ये मेडिकल से रिलेटेड एक बुक थी, उन्होंने उसको निकाला। I opened it at the table on which stood the lamp and a large mirror and a small comb lay beside the mirror. यहीं से असली कहानी की शुरुआत होगी। फिर मैंने उस बुक को खोला और टेबल के ऊपर रखा। वहाँ पर एक लैंप भी था, केरोसिन लैंप जो उन्होंने जलाया था, और एक बड़ा सा मिरर भी था और मिरर के बगल में एक छोटी सी कंघी भी रखी हुई थी। One feels tempted to look into a mirror when it is near one. कोई भी इंसान को लालच फील होता है जब भी उनके सामने शीशा होता है, उन्हें लगता है कि एक बार तो देख ही लूँ मैं अगर शीशा सामने तो। आई टुक अ लुक, बिल्कुल मेरे साथ भी वही हालत थी। मैंने एक झलक, मैंने एक बार शीशे में देखा। In those days I was a great admirer of beauty and I believed in making myself look handsome. उन दिनों मेरी खूबसूरती की बहुत ज़्यादा तारीफ़ होती थी, मैं बहुत ज़्यादा हैंडसम था और मुझे ऐसा लगता था कि आ, मुझे खुद को हमेशा हैंडसम बनाए रखना चाहिए ताकि मेरी तारीफ़ होती रहे। हर कोई ये चाहता है कि उसकी तारीफ़ होती रहे। I was unmarried and I was a doctor. मैं अविवाहित था, मेरी शादी नहीं हुई थी और मैं एक डॉक्टर भी था। I felt I had to make my presence felt और मुझे ऐसा लगा, मुझे ऐसा फील हुआ कि मैं जहाँ भी रहूँ मेरा प्रेजेंस फील होना चाहिए लोगों को कि हाँ कोई है। I picked up the comb and ran it through my hair and adjusted the parting so that it looked straight and neat. फिर मैंने कंघी को उठाया और फिर कंघी को अपने बालों में दौड़ाया, यानी कि वो बाल झाड़ने लगे और बालों को एडजस्ट किया मांग को फाड़ते हुए और फिर साफ़ सुथरे तरीके से उन्होंने बाल को झाड़ लिया जो कि अब उलझे हुए नहीं सुलझे हुए लग रहे थे। Again I heard that sound from the above. अचानक से फिर से उनको वही आवाज़ सुनाई पड़ी जब वो रू, रूम खोल रहे थे अपना, जब वो एंटर कर रहे थे अभी जो आवाज़ आई थी उनको वो आवाज़ फिर से सुनाई पड़ी। I took a close look at my face in the mirror, लेकिन वो उन बातों को इग्नोर कर देते, उनको लगता है कि चूहा ही होगा और फिर वो और नज़दीक चले जाते हैं शीशे के और अपना चेहरा देखने लगते हैं। I made an important decision और उसी वक्त मैं एक महत्वपूर्ण मैंने एक महत्वपूर्ण निर्णय लिया। I would shave daily and grow a thin moustache to look more handsome. मैं रोज़ाना सेविंग करूँगा और एक पतली सी मूछ भी उगाऊंगा ताकि मैं और खूबसूरत दिख सकूं। I was after all a bachelor and a doctor. आखिरकार मैं एक बैचलर था, अविवाहित था और साथ ही साथ मैं एक डॉक्टर भी था, तो मुझे खूबसूरत लगना तो बनता था। I looked into the mirror and smiled. ये सारी बातें सोच मैं सोच रहा था और मिरर के अंदर देख रहा था और स्माइल कर रहा था। It was an attractive smile. फिर मैंने जैसे ही मेरे चेहरे पर स्माइल आई, मैंने उसे देखा और मुझे लगा बाप रे मेरी स्माइल कितनी अट्रैक्टिव है।
कितनी आकर्षक मेरी स्माइल है। I made another earth shaking decision, फिर से मैंने एक डिसीजन लिया दूसरा। I would always keep that attractive smile on my face to look more handsome. मैं हमेशा अपने चेहरे पर इस खूबसूरत की स्माइल, खूबसूरत सी स्माइल को रखूँगा ताकि मैं और भी खूबसूरत लग सकूँ। I was after all a bachelor and a doctor too on top of it. After all मैं एक बैचलर था और साथ ही साथ मैं एक डॉक्टर भी था, तो मुझे तो हैंडसम लगना बनता था। वो ये सारी बातें सोच रहे थे मिरर में देख करके, खुद से ही बातें कर रहे थे। Again came that noise from the above, फिर से वो आवाज़ वो आती है ऊपर से। I got up, paced up and down the room. फिर मैं फाइनली उठा और अपने कमरे में चहलकदमी करने लगा कि ये आवाज़ कहाँ से आ रही थी। Then another lovely thought struck me. फिर वो उस आवाज़ के बारे में वापस से भूल गए और फिर उनके दिमाग में एक प्यारा सा विचार आया। I would marry, मैं शादी करूँगा। I would get married to a woman doctor who had plenty of money and a good medical practice. मैं एक ऐसी महिला से शादी करूँगा जो कि जो कि डॉक्टर होंगी, यानी कि वो एक महिला डॉक्टर से शादी करेंगे जिनके पास ढेर सारे पैसे हों और उस और अच्छा मेडिकल प्रैक्टिस भी हो चुका हो उसका। She had to be fat, लेकिन हाँ उसे मोटा होना चाहिए फॉर अ वैलिड रीज़न, वो भी एक जेन्युइन रीज़न की वजह से। अब कोई भी इंसान जो है वो एकदम चाहता है कि मे, मेरे मेरा जो लाइफ पार्टनर हो एकदम पतला दुबला सुंदर सा हो, पर ये मोटी वाइफ चाहते थे। क्यों? तो इसका एक वैलिड रीज़न था। देखो इनका रीज़न क्या है। If I made some silly mistake and needed to run away, she should not be able to run after me and catch me. अगर मेरे से कोई गलती हो जाए, कोई मैं मूर्खतापूर्ण व्यवहार कर बैठूं और मैं भागने लगूं, तो वो मेरे मेरा पीछा ना कर सके और मुझे पकड़ ना सके और पीट ना सके। इसके लिए डॉक्टर जो है वो मोटी वाइफ ढूंढ रहे थे ताकि वो दौड़ ना पाए। With such thoughts in my mind, I resumed my seat in the chair in front of the table. There were no more sounds from above. इन्हीं सारे ख्यालों के साथ मैं फिर से वापस पर चेयर वापस से चेयर पर जाकर बैठा टेबल के जस्ट सामने, और फिर अब कोई साउंड वाउंड नहीं आ रहा था। Suddenly there came a dull dull thud as if a rubber tube had fallen to the ground. फिर अचानक से तभी लेकिन एक धम से साउंड आता है जैसे ऊपर से कुछ रबड़ का ट्यूब वगैरह ज़मीन पर गिरा हो। Surely nothing to worry about. हाँ बिल्कुल भी कोई चिंता करने की कोई बात नहीं थी, उन्हें तो अभी भी लग रहा था ये चूहे बिल्ली होंगे। इवन सो I thought, अभी उनके होश उड़ने वाले हैं। Even so I thought I would turn around and take a look. बिल्कुल मैंने भी ऐसा ही सोचा जो कि आप सोच रहे हो, और मैं पीछे मुड़कर लेकिन सोचा कि चलो एक बार देख लेता हूँ। No sooner had I turned than a fat snake wriggled over the back of the chair and landed on my shoulder. जैसे ही मैं टर्न किया, मैंने एक मोटा सा तगड़ा सा snake देखा जो कि रेंगते हुए चेयर के पीछे पर से ऊपर की तरफ आ रहा था और धीरे वो ऊपर आकर के मेरे कंधे पर जाकर डायरेक्टली बैठ गया। ले अब क्या होगा इनका।
A snake, वो भी उनके कंधे पर जस्ट फेस के सामने, और वो ऐसे ही घूमे भी हुए थे। सोचो सिचुएशन को इमेजिन करो कैसा सिचुएशन होगा। The snake's landing on me and my turning were simultaneous. जो snake था वो मेरे ऊपर आकर बैठ चुका था और मेरा जो मुड़ना हिलना डुलना अब सब एकदम से रुक चुका था। अगर मैं जरा भी हिलता तो snake क्या करता, उनको डस लेता। तो उनका फेस snake की तरफ ही घुमा हुआ है और snake उनके सोल्जर पर बैठा हुआ है। सोचो क्या हालात होंगी उनकी। I didn't jump, ना मैं कूदा। I didn't tremble, ना ही मैं काप कापा। I didn't cry out, ना ही मैं चिल्लाया। There was no time to do any such things. ये सारे ये सारी चीज़ें करने के लिए बिल्कुल भी वक्त नहीं था उस वक्त। The snake slithered along my shoulder and coiled around my left arm above the elbow. वो जो snake था वो धीरे धीरे घसक करके मेरे शोल्डर से मेरे लेफ्ट आर्म एल्बो के जस्ट ऊपर मेरे लेफ्ट आर्म में जा करके कुंडली मार करके बैठ गया। The hood was spread out and its head was hardly three or four inches from my face. और उसने अपने फन फैलाकर बैठा हुआ था और मेरे चेहरे से तीन से चार इंच की दूरी पर वो जस्ट बैठा हुआ था। अब जब वो कंधे के थोड़ा नीचे बैठा हुआ है तो ऑब्वियसली उनके चेहरे से तीन से चार इंच की दूरी पर है और उन्होंने चेहरा भी उधर ही घुमा करके रखा हुआ है। It would not be correct to say merely that I sat there holding my breath. ये कहना बिल्कुल भी गलत नहीं होगा कि मैं वहाँ पर बिल्कुल अपनी सांसें रोके बैठा हुआ था। I was turned to stone. मैं बिल्कुल एकदम पत्थर की मूरत सी बन गया था, बिल्कुल हिल डुल नहीं रहा था, अपनी सांस तक रोक ली थी मैंने। But my mind was very active, लेकिन मेरा दिमाग बहुत काम कर रहा था उस वक्त, बहुत एक्टिव था मेरा दिमाग। मेरा शरीर शिथिल पड़ गया था पर मेरा दिमाग चल रहा था। The door opened into darkness. The room was surrounded by darkness. In the light of the lamp, I sat there like a stone image in the flesh. मेरे कमरे का जो दरवाज़ा है वो खुला हुआ था, पूरा अंधेरा था रूम में, बिल्कुल अंधेरा छाया हुआ था। टेबल पर एक लैंप रखी हुई थी और उस जिस टेबल पर लैंप रखी हुई थी उसके जस्ट सामने चेयर पर मैं बैठा हुआ था, बिल्कुल पत्थर की मूरत की तरह। मतलब मेरे बॉडी में जान तो थी, ब्लड तो था, लेकिन फिर भी मैं मूर्ति सा बना हुआ था। I felt then the great presence of the creator of this world and this universe, God, God was there. तभी मुझे एहसास हुआ इस दुनिया के रचयिता के बारे में, जिन्होंने इस दुनिया को बनाया और इन जीव जंतुओं को जिन्होंने जिन्होंने बनाया, उनकी मुझे याद आई कि भगवान मेरे साथ है, भगवान यहाँ पर हैं। Suppose I said something and he did not like it. I tried in my imagination to write in bright letters outside my little heart to the words O God. फिर वो सोचते हैं कि पर सपोज करो कि अगर मैं कुछ कहता और उसे ये बात पसंद ना आती, यानी कि snake को, फिर वो क्या करता? ऐसा तो वो फिर बोलने से ही डर गया। फिर वो सोचा नहीं, मैं मन मन में भगवान से विनती करूँगा। फिर वो बोलते हैं अपने अपने मन मन में वो भगवान से प्रे करते हैं कि हे भगवान, यानी कि एक लेटर टाइप लिखते हैं वो भगवान को अपने मन मन में ही कि हे भगवान, there was some pain in my left arm, मेरे लेफ्ट आर्म में थोड़ा सा दर्द हो रहा है। I it was as if a thick leaden rod, no, a rod made of molten fire was slowly but powerfully crushing my arm. ऐसा लग रहा है जैसे कोई कोई शीशे का रॉड मेरे ऊपर, एक मोटा सा शीशे का रॉड मेरे ऊपर रख दिया गया हो। नहीं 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 नहीं, शीशे का नहीं, मॉल्टन फायर का रॉड मेरे ऊपर रख दिया हो जो धीरे धीरे लेकिन पूरे ताकत के साथ मेरे बाजू को कुचले जा रहा है। The arm was beginning to be drained all of all strength, और ऐसा लग रहा है जैसे मेरे बाह से सारी शक्ति जा चुकी है। What could I do, मैं क्या कर सकता हूँ गॉड, आप बताओ, मेरी हेल्प करो। बेचारे पूरे फंसे थे। At my slightest movement the snake would strike me. अगर मैं जरा सा भी, जरा सा भी हिलूं, एक क्षण के लिए मैं पलक भी झपकूं तो snake मुझे डस लेगा। Death lurked four inches away, मृत्यु बस मेरे से चार इंच की दूरी पर बैठा हुआ था। Suppose it struck, what was the medicine I had to take. फिर भी डॉक्टर इतने पागल हैं, वो बोल रहे कि वो सपोज करे कि अगर मुझे snake काट लेगा तो मैं कौन सी दवा खाऊंगा। There were no medicine in the room, उनके कमरे में कोई दवा भी नहीं थी, वो सारा अपने मेडिकल में ही छोड़कर आए थे। I was I was but a poor foolish and stupid doctor. मैं डॉक्टर तो जरूर था लेकिन एक मूर्ख डॉक्टर था। I forgot my danger and smiled feeble at feebly at myself. मैं वो खतरे को एक टाइम के लिए भूल गया और खुद के ऊपर मूर्खता से हंसने लगा। It seemed as if God appreciated that. ऐसा लग रहा था जैसे भगवान ने मेरी इस इस चीज़ के लिए तारीफ़ की हो कि मेरे कमरे में डॉक्टर होने के बावजूद भी मेरे पास कोई दवा नहीं था। The snake turned it its head, it looked into the mirror and saw its reflection. फिर अचानक से ऐसा लगा जैसे भगवान ने मेरी सुन ली। उस snake ने अपना सर घुमाया और मिरर की तरफ देखा और जैसे उसने मिरर में देखा उसे अपना रिफ्लेक्शन दिखाई दिया। I do not claim that it was the first snake that had ever looked into a mirror. मैं ये दावे के साथ तो नहीं कह सकता हूँ कि ये पहला इंसान हो, पहला snake होगा विश्व का जिसने मिरर के अंदर देखा होगा। But it was certain that the snake was looking into the mirror. लेकिन वो जो snake था वो मिरर के अंदर झांक रहा था, खुद की परछाई देख रहा था। Was it admiring its own beauty? क्या वो भी अपनी सुंदरता की तारीफ कर रहा था हमारी तरह? Was it trying to make an important decision about growing a moustache or using eyeshadow and mascara or wearing a vermilion spot on its forehead? <laughs> क्या वो भी कोई एक महत्वपूर्ण निर्णय ले रहा था मूछें उगाने को लेकर? डॉक्टर क्या सोच रहे थे मिरर देखते हुए कि वो एक मूछें उगाएंगे, है ना? तो वो सोच रहे हैं कि क्या snake भी ये बातें सोच रहा होगा कि वो एक छोटा सा मूछ उगाएगा, या फिर वो ये सोच रहा है कि वो अपने आंखों में आई शेडो लगाएगा, मस्करा लगाएगा, या फिर अपने सर पर सिंदूर पहनेगा।
I didn't know anything for certain, मुझे कुछ भी निश्चित तौर पर नहीं पता था। What sex was this snake, was it male और फीमेल। मुझे तो ये भी नहीं पता था कि ये snake मेल है या फिर फीमेल है, इसलिए वो दोनों तरह की बातें कर रहे कि वो मूछें उगाएगा या फिर अपना मेकअप करेगी। I will never know, for the snake unwound itself from my arm and slowly slithered into my lap. मुझे पता भी नहीं चला और वो जो snake है वो अपने कुंडली को खोल करके धीरे धीरे मेरे बाजुओं से सरकते हुए मेरे गोदी पर आ गया। From there it crept on to the table and moved towards the mirror. और फिर धीरे धीरे वो मेरे गोदी से रेंगता हुआ जा करके टेबल के ऊपर चला गया और मिरर की तरफ मूव करने लगा। Perhaps it wanted to enjoy its reflection at closer quarters. शायद ये अपनी खूबसूरती का मज़ा नज़दीक से लेना चाहता था, इसके लिए वो मिरर के नज़दीक जा रहा था। I was no mere I was no more image cut in granite. I was suddenly a man of flesh and blood. जो मैं एक मूर्ति बन चुका था, एक स्टोन का बन चुका था, अचानक से फिर से मुझे ऐसा लगा कि मैं जिंदा हुआ, मेरे अंदर शक्ति आई। स्टिल होल्डिंग माई ब्रेथ, लेकिन अभी भी मैंने अपनी साँसें रोकी हुई थी। I got up from the chair, मैं चेयर से उठा। I quietly went out through the door into the veranda. चुपचाप धीरे धीरे करके मैं दरवाजे से, अपने कमरे से निकल करके बरामदे में आया। From there I leapt into the yard and ran for all for all I was worth. और फिर जैसे ही मैं बरामदे में आया, मैं इतना तेज भागा आँगन में आकर के, इतना तेज भागा, जितने अंदर जितनी ताकत थी मेरे अंदर, मैं उतना तेज भागा वहाँ से दुम दबा कर। Phew, each of us heaved a sigh of relief. सब लोगों ने चैन की सांस ली, यानी कि जितने लोग सुन रहे थे, सारे लिसनर्स, ये डॉक्टर तो कहानी सुना रहे थे ना जो इनके साथ घटित हो चुकी थी, सब लोग चैन की सांस लेते हैं कि डॉक्टर को कोई हार्म नहीं पहुंचा। समबडी आस्क, तो किसी ने पूछा, doctor is your wife very fat? Doctor क्या आपकी पत्नी बहुत मोटी है? क्योंकि अभी तो ये बहुत एज के हो गए थे ना, तो लोग उनसे पूछ रहे हैं, और ये कहानी पहले की थी, तो वो बोले थे कि मेरी जो वाइफ होगी वो मैं मोटी वाइफ से शादी करूँगा। तो वो बोलते हैं कि क्या आपकी बीवी मोटी है? नो द डॉक्टर सेड. तो डॉक्टर बोलते हैं नहीं नहीं, मेरी वाइफ बिल्कुल भी मोटी नहीं है। गॉड विल्ड अदरवाइज, शायद भगवान की कुछ और ही मर्जी थी। My life companion is a thin reedy person with the gift of a sprinter. मेरी जो लाइफ पार्टनर है वो तो एकदम पतली दुबली सी है और बहुत फुर्तीली भी है, और साथ ही साथ वो एक स्प्रिंटर है, यानी कि एक धावक भी है, दौड़ने वाली भी है। सोच लो, उनको मोटी पत्नी चाहिए थी जो इनका पीछा कहाँ बेचारे को मोटी पत्नी चाहिए थी जो इनका पीछा ना कर सके, उल्टे इनको मिली है तो तेज धावक मिली है, सोच सकते हो। Someone else asked, doctor when you ran did a snake follow you? फिर किसी ने पूछा कि डॉक्टर जब वह वहाँ, आप वहाँ से भागे तो क्या snake ने आपका पीछा किया?
The doctor replied, I ran and ran till I reached a friend's house. तो डॉक्टर बोलते हैं कि मैं तब तक भागता रहा, तब तक भागता रहा जब तक कि मैं अपने एक फ्रेंड के घर पर पहुँच गया। Immediately I smeared oil all over myself and took a bath. फिर तुरंत ही मैंने ऑयल लगाया अपने पूरे बॉडी पर जा कर के और फटाक से बात किया, क्योंकि snake बैठा था वो जहरीला होता है ना, तो इसके लिए वो पहले सबसे पहले ऑयल लगाया हमने पूरे बॉडी पर और जा कर के सबसे पहले वो नहाए। I changed into fresh clothes. मैंने अपने साफ सुथरे कपड़े पहने। The next morning at about eight thirty I took my friend and one or two others to my room to move my things from there. और फिर अगले सुबह मैं लगभग साढ़े आठ बजे मैं अपने आ, मैं अपने फ्रेंड और एक दो और लोगों को अपने कमरे में लेकर के गया जहाँ मैं रेंट पर रहता था, ताकि मैं वहाँ से अपनी चीज़ों को हटा सकूँ, मतलब मैं कहीं और शिफ्ट होना चाह रहा था। But we found we had little to carry. लेकिन हमें वहाँ जाकर ये पता चला कि हम लोगों को वहाँ से सामान लाने की <laughs> ज़रूरत ही नहीं है, मतलब सामान लाने की ज़रूरत नहीं है, मतलब रात में दरवाज़ा वो खुला छोड़ के भागे थे और ऊपर छत भी खुला था, तो ऑब्वियसली चोर आया होगा और सब लूट कर चला गया होगा। Some thief had removed most of my things, क्योंकि कुछ चोर जो थे वो मेरे रूम का सारा सामान ऑलमोस्ट लग सारा सामान हटाकर ले गए थे। The room had been cleaned out, पूरा रूम सफाचट हो चुका था। बट नॉट रियल, लेकिन अगर मैं कहूँ तो सचमुच में पूरा रूम खाली नहीं हुआ था, कुछ बच गया था। अब ये कुछ क्या बचा है देखो। The thief had left behind one thing as a final insult. उस चोर ने एक चीज़ केवल मेरे लिए छोड़कर चला गया था, वो भी एक इंसल्ट के तौर पर। What was that I asked. तो ऑथर उनसे पूछते हैं वो क्या था। The doctor said my vest the dirty one. तो डॉक्टर कहते हैं मेरा वो गंजी गंदा वाला जो मैंने खोल कर टांगा था। The fellow had such a sense of cleanliness. सोचो उस बेचारे को भी मतलब साफ सफाई का कितना ध्यान है, चोर है पर साफ सफाई का कितना ध्यान है। The rascal could have taken it and used it after washing it with soap and water. वो रास्कल कहीं का गधा, वो उसे भी ले जाता, क्या होता पानी साबुन से धो लेता और उस धोने के बाद साफ करके यूज़ कर लेता। Did you see the snake the next day doctor? फिर उस उन्होंने पूछा कि क्या अगले दिन आपने snake को देखा वहाँ पर जब आप गए थे अपना रूम खाली करने के लिए? खाली क्या करते बेचारे, पहले ही खाली कर दिया किसी ने। The doctor laughed, डॉक्टर जोर से हंसते हैं और बोलते हैं I have never seen it since. उसके बाद से मैंने उसे कभी भी नहीं देखा। It was a snake which was taken with its own beauty. ये, ये वो एक ऐसा snake था जो कि अपने ही सुंदरता से मोहित हो चुका था। यहाँ पर जाकर के हमारा स्टोरी फिनिश हुआ। कैसा लगा आप लोगों को स्टोरी? बहुत इंटरेस्टिंग है ना?